Welcome. आज की वीडियो में हम हाइट के बारे में बात करेंगे that how you can increase your height and and achieve your perfect height जो भी आप चाहते हैं। मेरा नाम डॉक्टर उमर है और मेरी हाइट जो है वो फॉर्चुनेटली सिक्स फीट टॉल है। My father is five foot seven and my mother is five foot six and half. So मैंने अपने पेरेंट्स से तकरीबन चार से पाँच इंच ज़्यादा गेन किया है। सो मैं उसके बारे में एक्सप्लेन करूँगा कैसे आप अपने genetics को इन्हेंस कर सकते हैं। और uh, कुछ लोगों का साथ ये होता है कि वो अपने पेरेंट्स से भी लंबे हो जाते हैं और कुछ जो होते हैं अपने पेरेंट्स से भी छोटे रह जाते हैं। सो हम इनके फैक्टर्स को जानेंगे बिकॉज हम चाहते हैं कि आप अपने पेरेंट्स से लंबे ही रहिए। सो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि जो मैं फैक्टर्स बताने वाला हूँ हो सकता है उनमें से एक या दो आपके काम आ जाएँ और you can achieve your target height. First of all तो ये ना कि हम थोड़ा जान लेते हैं, इसको अंडरस्टैंड कर लेते हैं how height height works. Height इस तरह काम करती है कि आपकी जीन्स में इनकोड हुआ होता है कि आपको कितनी हाइट मिलने वाली है। वो आपकी बॉडी जाके वो जीन्स से जब मिलती है तो उस जो आपकी बोन्स के ऊपर एक एपिफिजियल एरिया आता है, लॉन्ग बोन्स के ऊपर, लॉन्ग बोन्स में आपकी फीमर आ जाती है, टांग वाली बोन आपकी ह्यूमरस, रेडियस, बाजों की बोन्स आ जाती हैं। उनसे उनमें ख़ास एरिया होता है जिसे हम ग्रोथ प्लेट कहते हैं, वहाँ से ग्रोथ हो रही होती है। जब आप प्यूबर्टी को हिट करने सतारह अठारह को क्रॉस करते हैं तो वो जब हार्ड हो जाता है तो आपकी ग्रोथ रुक जाती है। तो हमने कोशिश ये करनी है कि वक्त से पहले हार्ड ना हो और ज़्यादा अरसे तक आपकी ग्रोथ होती रहे थोड़ी थोड़ी। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये है कि आपने exercise करनी है। Exercise का सब बहुत ज़्यादा रोल है आपकी हाइट के ग्रो होने में। आपने देखा होगा कि एथलीट्स जो होते हैं यूजुअली they are tall, मतलब उसमें एक्सेप्शंस आ जाती हैं। मैं स्कूल के टाइम से, चाइल्डहुड से I was very active in sports और जो भी मेरे साथ वाले पीयर्स थे, दोस्त थे, क्लास फेलोज थे, they all achieve their good heights. आपको कोई कंपल्शन नहीं है कि आप कोई स्पोर्ट करें। जो मैं करता था that was cricketing and usually bowling and थोड़ी सी। सो उसमें यह है कि you can gain your height in that. उससे क्या होता है कि आपकी बॉडी को ग्रोथ फैक्टर हार्मोन जो होता है वो मिलता है। बेसिकली आपकी हाइट डिपेंड कर रही होती है आपके ग्रोथ हार्मोन पे। आपका ग्रोथ हार्मोन जो है वो हाइट को डिटेक्ट करता है। जब आप exercise करते हैं तो बॉडी ग्रोथ हार्मोन को ज़्यादा रिलीज़ करती है, तो जब वो ज़्यादा रिलीज़ करती है तो हाइट ज़्यादा ग्रो होती है। तो इसलिए स्पेशल दस से अठारह की एज में है आप स्पोर्ट्स में इंडल्ज हों और उनको जो भी आपको पसंद है ज़रूरी कोई फिजिकल एक्टिविटी करें। इस इससे दूसरा क्वेश्चन राइज होता है जो समझा जाता है कि जी जिम नहीं करना चाहिए, उससे ग्रोथ रुक जाती है। ऐसा हरगिज़ नहीं है। जिम के बारे में जो कहा जाता है वो ये है कि ज़्यादा हार्ड जिम नहीं करनी, हार्ड से कि आपकी कार्टिलेज या बोन्स को डैमेज ना करे। अगर आप अगर आपने बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ ट्रेनिंग कर ली, वेट ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा उठा लिया, that can stop your growth. लेकिन अगर आप थोड़ी सी exercise कर रहे हैं, थोड़े से मसल बना रहे हैं, उससे आपको फ़ायदा ही होगा, लॉन्ग टर्म में नुकसान नहीं होगा। ये एक मिथ है, इसमें कोई साइंटिफिक प्रूवन बात नहीं है। सेकंड चीज़ जो इंपॉर्टेंट है वो है डाइट। डाइट जो है वो exercise से भी शायद ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि जब exercise करते हैं आपकी बॉडी में ग्रोथ हार्मोन रिलीज़ होता है, वो बॉडी को सिग्नल देता है जी ग्रो करो। लेकिन ग्रो करने के लिए तो उनको कोई खुराक चाहिए, ग्रो करने के लिए फ्यूल चाहिए। जो फ्यूल है बॉडी का वो डाइट है। डाइट में आपने vitamin D rich foods लेने हैं, जिसमें अंडा, दही, दूध, इस तरह की चीज़ें, और धूप में धूप में ज़्यादा जाना, स्पेशली जब आप स्पोर्ट्स करेंगे तो धूप आपको वैसे ही मिल जाएगी, सो आपकी हाइट रीजनेबल हो जाएगी। और उसके अलावा सब्जियां, पालक, पनीर, साग वगैरह, ग्रीन vegetables का आपने ज़्यादा यूज़ करना है।
थर्ड चीज़ है स्लीप। जब आपने exercise भी कर लिया और आपने डाइट भी अच्छी ले ली, रात को दूध ले लिया, सुबह को योगर्ट ले ली, now sleep is very important, क्योंकि आपकी बॉडी ने जब आपने exercise की या फिजिकल एक्टिविटी की कोई भी, तो आपकी बॉडी ने growth hormone release किया कि ग्रो करें। ग्रो करने के लिए आपको फ्यूल चाहिए, तो फ्यूल भी आपको आ गया आपकी बॉडी में, जो कि फ्यूल आपने डाइट के जरिए पूरा कर लिया। लेकिन अब वो फ्यूल तब तक नहीं लगेगा, बिल्डिंग ब्लॉक्स आपकी बॉडी के तब तक नहीं बनेंगे जब तक आप सोएंगे नहीं। सो इसलिए बच्चों को, टीनेजर्स को सात से नौ, सात से नौ घंटे की नींद लेनी चाहिए। और अगर आप बीस से ऊपर भी जा रहे हैं तब भी आपकी हाइट की फ्यू सेंटीमीटर्स ग्रो कर सकती है। सो अपनी डाइट इसी तरह की रखिए, calcium में रिच, vitamin D में रिच, प्रोटीन्स में रिच, ताकि आप सो, जब आप सोएं तो आपकी बॉडी आपकी हाइट को बढ़ा सके और, अ, मसल भी ग्रो करें और आपकी बोन्स भी ग्रो करें। सो इसलिए sleep is also as important as diet and exercise in your height growth. अब डिस्कस कर लेते हैं कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो आके आपकी हाइट को स्टॉप कर सकते हैं। अर्ली एज पे स्मोकिंग पे लग जाना, अर्ली एज पे अल्कोहल पे लग जाना, अर्ली एज में ही आपको, अ, पे या कॉफ़ी, कॉफ़ी पे लग जाना अर्ली एज में, इन, इन कामों को करने से आपकी हाइट रुक भी सकती है और आप अपने पेरेंट्स से छोटे भी हो सकते हैं। सो को-, कोशिश करें इनको अवॉइड करें। वैसे तो सारी ज़िंदगी आपको इन चीज़ों से अवॉइड करना चाहिए, स्पेशली स्मोकिंग एंड अल्कोहल से, लेकिन अर्ली एज में लाजमी अवॉइड करें when you are in twenties, because twenty five तक भी you can grow a few centimetres. पांचवी चीज़ है genetics के। Genetics जो ये है कि आपके ख़ानदान में से अगर आपको हाइट अच्छी मिली है तो वेल एंड गुड, आपके लिए बहुत अच्छा है। लेकिन, आ, हमने कोशिश ये करनी है कि आपकी डाइट को भी अच्छा रखना है और आपकी स्लीप और आपकी exercise को मेंटेन रखना है ताकि आपकी जीन्स जो है वो, जो है वो ट्रिगर हों। क्योंकि ये होता है कि समटाइम्स आपने देखा होगा कि कुछ लोग अपने पेरेंट्स से छोटे भी रह जाते हैं, उनकी जीन्स एक्टिवेट नहीं हो पाते, और कुछ लोग अपने पेरेंट्स से लंबे भी हो जाते हैं because उनकी डाइट और स्लीप और exercise उनके पेरेंट्स ने उन्हें इंक्लूड कराई होती है, तो वो उनके जीन्स जो है वो ज़्यादा ट्रिगर होते हैं, तो, तो वो तीन से चार इंचीज़ अपने पेरेंट्स से भी लंबे हो जाते हैं, जो कि मेरे केस में भी ऐसा है कि मैं अपने फादर से, अपनी मदर से four to five inches tall हूँ। अब लास्ट थिंग ये है कि लोग कहते हैं, वो लोग जो कहते हैं कि हमने ये सब ट्राई कर लिया, जो 25 से प्लस एज में चले गए, उन्होंने कहना है कि अब हमारी हाइट बिल्कुल भी नहीं ग्रो हो सकती, भी नहीं ग्रो हो सकती, तो आपने किसी भी नीम हकीम या उन चक्करों में नहीं पड़ना कि भाई हमारी हाइट ग्रो हो जाए, because scientifically ऐसा कोई एविडेंस नहीं है कि 25 साल के बाद हाइट ग्रो कर सकती है। उस केस में आपने ये करना है कि आप, आप कुछ Teachniques यूज़ कर सकते हैं जो मैं आपको बताता हूँ। एक तो आपने अपने पोस्चर को सही रखना है, आपने जब खड़े होना है या बैठना है वर्क में, स्कूल में, तो आपने कमर को सीधा रखना है, because अगर आप कमर को बेंड करेंगे, ऐसे करके काम करेंगे, तो आपकी कमर जो है वो यहाँ, यहाँ से ये बेंड होना शुरू हो जाएगी। जब बेंड होना शुरू हो जाएगी तो आप अपनी हाइट जो है, आप यहाँ से अपनी हाइट मिस आउट करना शुरू कर देंगे, आपकी हाइट कम रहना शुरू हो जाएगी। दूसरी चीज़ ये है कि आपने अपने वेट को कंट्रोल करना है। आपने देखा होगा if you are very healthy, if someone is very healthy, उनकी हाइट परसेप्शन में कम लगती है, वो छोटे नजर आते हैं। तो अगर आपकी हाइट कम रहेगी या 25 तक, तो आप अपने, अपने आप अच्छा दिख सकते हैं, आ, अपने वेट को कम रख के, स्लिम एंड smart रह के, you can look very tall. Third thing जो कि एक चीप टेक्निक है बट it works, कि आप you can wear high shoes, मतलब हाई शूज़ पहन सकते हैं आप, हाई हील वाले शूज़ तो फीमेल्स के लिए, मेल्स में भी बूट्स आते हैं जिनकी हील थोड़ी सी ऊंची होती है, एक दो inch, which can add to your height. Also आप, आप शूज़ फोर्थ चीज़ ये है कि आप शूज़ के अंदर इन्हेंसर्स यूज़ कर सकते हैं, वो पैड्स पैडिंग यूज़ करके अपने शूज़ को बाहर से आपको हील मिल जाएगी और शूज़ के अंदर भी आप एक इंच की पैडिंग करके, हाफ इंच की पैडिंग करके you can gain your height. And fifth trick ये है कि आपने हेयर को जब बनाएं, ये बॉयज़ के लिए है कि उनको थोड़ा सा बल्कि बना लें, उनमें उनको Blow dry करा लें, सो थोड़ा सा उनमें वॉल्यूम आ जाए हाफ इंच का, वन इंच का, so that you can look tall. So इसके अलावा भी कोई आपके क्वेश्चन हो तो do let me know and have a nice day and grow tall and.